Hello and welcome to Sports Fact, मैं हूं आपके साथ संध्या बिष्ट। आज हम बात करेंगे बर्मिंघम में चल रहे कॉमनवेल्थ गेम को लेकर। आज जैसा कि सातवां दिन है और schedule क्या रहने वाला है सातवें दिन का, लेकिन उससे पहले अगर medal की बात की जाए तो अब तक भारत की झोली में 18 medal आ चुके हैं। और देखिए कि medal की जो झड़ियां भारत को मिल रही हैं एक के बाद एक, जिसमें से 5 gold medal है। वहीं अब ऐसे में कहा यह जा रहा है कि आज के मैच में भी तमाम उम्मीदें भारत को लगी हैं कि भारत की झोली में आज भी कई medal आ सकते हैं। तो आज के schedule की बात करते हैं। सबसे पहले ATHLETICS की बात करें तो सबसे पहले बात करेंगे ATHLETICS जो दो बजकर तीस मिनट पर खेला जाएगा, women's hammer throw qualification round, जिसमें Sarita Singh होंगी और Manju Bala होंगी। वहीं तीन बजकर तीन मिनट पर women's 200 metre round one heat two जो हेमा दास खेलेंगे। हालांकि हेमा दास को लेकर तमाम तरीके से की प्रति-, प्रतिक्रियाएं देखने को मिल रही थी। हर कोई ये कह रहा है कि हेमा दास देश के लिए गोल्ड लेकर आ सकती हैं, तो आज तस्वीरें साफ हो जाएंगी जब वो अपना गेम खेलेंगे। आगे बात करते हैं जो अगस्त 5 तारीख को यानी कि कल खेला जाना है। और आप सोच रहे होंगे कि इससे पहले ये schedule क्यों दिया गया है, तो डेट के अकॉर्डिंग उन्होंने आधारित किया गया है। जिस तरीके से बर्मिंघम की जो डेट है उस आधार पर आज का जो schedule है वो जारी कर दिया गया है, यानी कि ये खेला जाएगा बारह बज के बारह मिनट ए एम पर। जो मेंस लॉन्ग जंप फाइनल्स होगा, जो Murali Sreeshankar और मोहम्मद अनीस याहिया खेलेंगे। अब बात कर लेते हैं boxing को लेकर। जी हाँ, boxing का जो मुकाबला होना है, पहला गेम चार बजकर पैंतालीस पी एम पर अमित पंघाल खेलेंगे ओवर 48 51 के जी। छः बजकर पंद्रह मिनट पर जस्मीन लैम्बोरिया खेलेंगे जो ओवर 67 70 के जी। वहीं 8 बजे की अगर बात की जाए तो 8 पी एम पर सागर अहलावत खेलेंगे ओवर 92 के जी। और बारह बजकर तीस मिनट यानी कि बारह बजकर तीस ए एम अगस्त फाइव, ये फाइव अगस्त का schedule है जो रोहित टोकास खेलेंगे। वहीं आगे बात करेंगे आगे क्या कुछ schedule होने वाला है। अब बात करेंगे लॉन बॉल्स की। हालांकि पहली पारी में जब महिलाओं ने लॉन बॉल्स खेला था तो सोचे कि भारत की झोली में medal आया था, और ऐसे में जिस तरीके से वहां पर महिलाओं ने अपनी प्रतिभा दिखाई थी, कई लोग तो ये भी नहीं जानते हैं देश में कि लॉन बॉल्स क्या होता है, लेकिन जिस तरीके से महिलाओं ने वहां पर जीत हासिल की उससे ये समझा जा सकता है कि अब आ, राष्ट्रीय स्तर पर भी इस गेम को बढ़ावा मिल सकता है। तो ये गेम अब जो खेला जाना है, तो आज का जो मैच होने वाला है वो 4 पी एम पर होगा। मृदुल बोरगोहेन जो मेंस सिंगल होंगे और आज उनके द्वारा ये गेम खेला जाएगा। तो आज देखने वाली बात होगी कि मेंस टीम इस पर किस तरीके से अपना जलवा बिखेरती है। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे रिथमिक जिम्नास्टिक की बात करेंगे जो चार बजकर तीस मिनट पर ऑनवर्ड होगा।
बेवलीन कौर इन्हें खेलेंगे individual qualification sub division one. Men's hockey की अगर बात की जाए तो मेंस हॉकी का गेम जो होगा वो छः बजकर तीस पी एम पर होगा, इंडिया वर्सेस वॉल्स की तरफ से। तो ऐसे में ये कड़ा मुकाबला भी होने वाला है क्योंकि तमाम उम्मीदें लग जाती हैं और ऐसे में जिस तरीके से भारत की झोली में medal बरस रहे हैं, अब ऐसे में आज का जो schedule हम आपको दिखा रहे हैं ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा और आज के मैच में भारत की झोली में कितने medal आएंगे ये तो देखने वाली बात होगी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे स्क्वैश की, जो पाँच बजकर तीस पी एम पर सुनैना सारा कुरुवल्ली और अनाहत सिंह खेलेंगी विमेंस डबल्स रोल 32 होगा। वहीं तो 6 पी एम की बात की जाए तो संथिल कुमार और उनके साथ अभय सिंह होंगे, मेंस डबल रोल 32 होगा। 7 पी एम गेम की बात की जाए तो दीपिका पल्लिकल और सौरभ घोषाल होंगे, mix double round 16। 11 PM Joshana Chinappa, Harpinder Pal Singh Sandhu mix double round 16। वहीं 12:30 एम पर जो अगस्त 5 तारीख को यानी कि कल खेला जाएगा, Joshana Chinappa Deepika Pallikal women's double round 16। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे टेबल टेनिस की। तो अब कुल मिलाकर जिस तरीके से इसकी जो टाइमिंग है वो 8:30 पी एम ऑनवर्ड होगी, जिसमें सनील शेट्टी और रीत जो मिक्स डबल राउंड 64 होगा, साथियान और Manika Batra mix double round 32 होगा। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे जो राउंड मिक्स डबल होगा राउंड 32 में खेला जाएगा, जिसमें अचंता और श्रीजा अकुला जो मिक्स डबल राउंड होगा 32 में, रीट टेनिशन और Sreeja Akula, Manika Batra women's single round होगा 32 और हरमीत देसाई और सानिल शेट्टी होंगे, साथ ही इनके सारथ कमल होंगे, साथियान होंगे मिक्स डबल राउंड 32। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं पारा टेबल टेनिस की। जी हाँ, और इस ये गेम का जो schedule है वो क्या रहने वाला है आपको बता दें कि तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर भवानी पटेल खेलेंगे women's single clashes 3-5 group 1 और तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर baby Shahana Ravi women's single clashes 6-10 group 1 और चार बजकर बीस मिनट पर Sonal Ben Patel women's single clashes 3-5 group 2। 5:30 PM की बात की जाए तो Raj Aravindan Alagar men single clashes 3-5 group 2। तो ये था आज का पूरा schedule क्या रहने वाला है। सातवां दिन है कॉमनवेल्थ का, जिस तरीके से वहां पर लगातार टीम इंडिया की झोली में एक के बाद एक medal देखने को मिल रहे हैं।
हिंदुस्तान के जितने भी खिलाड़ी हैं वो किस तरीके से वहां पर अपनी प्रतिभा दिखा रहे हैं और प्रतिद्वंदियों को जमकर उनका मुकाबला कर रहे हैं। और सोचिए कि जो अभी तक इस बार जिस तरीके से भारत की झोली में एक के बाद एक medal मिल रहे हैं वो काबिल तारीफ है, क्योंकि हिंदुस्तान की देश की वहाँ पर कहते हैं कि बर्मिंघम की धरती पर जिस तरीके से तिरंगा वहाँ पर अपना जलवा बिखेर रहा है उससे वो काबिल तारीफ भी है। हर कोई ये उम्मीद कर रहा है कि वहाँ पर और ज़्यादा भारत को medal भारत की झोली में आ सकते हैं और देखने को मिल सकते हैं। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप कमेंट के जरिए आप ज़रूर अपनी राय दे सकते हैं कि आपको क्या लगता है कि आज का मैच कैसे रहने वाला है, भारत की झोली में आज कितने medal आएंगे, तो कमेंट के जरिए ज़रूर अपनी राय दें।